आज हम हिपोपोटामस के बारे में बात करेंगे हिपोपोटामस घूमी पर सबसे बड़े पशों में से एक है वे 14 फुट तक की लंबाई तक पहुँच सकते हैं और कंधे पर लगभग 5 फुटूचे हो सकते हैं हिपोपोटामस आमतोर पर उनके निवास करने के लिए उप्युक्त जल्स्रोथ होने वाले उकसहारी अफ्रीका के क्षेत्रों में पाए जाते हैं वे आधेजलिय पशु होते हैं और अपने जीवन के एक महत्वपूर्ण हिस्से को पानी के पास या पानी के निकट गुजारते हैं हिपोपोटामस का सबसे शक्तिशारी हिस्सा उसकी जबला और दात होते हैं हिपो के भारी जब्लों में बड़े और तेज के नाइक दात होते हैं विशेश रूख से उनके विछले के नाइक दात जो 50 से की विज़ लंबे हो सकते हैं ये दात दुर्जन हत्यार होते हैं और विभून्यों उद्देशों के लिए उप्योग हिए जाते हैं हिपो कोटामस की आम जीवनकार आमतोर पर जंगल में 40 से 50 साल के वीच होते हैं